हेलो दोस्तों, मैं रितु मित्तल आप सभी का अपने इस चैनल पर स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको modicare के ऐप में online shopping कैसे करना है वो बताती हूँ। सबसे पहले हमें अपने फ़ोन में modicare ऐप को डाउनलोड करना है, फिर इसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद हमें अपना MCA number, password डालना है और फिर साइन इन करना है। साइन इन करने के बाद हमारा ये पेज ओपन होता है। सबसे पहले यहाँ आता है बिजनेस, फिर आता है रिसोर्सेज, फिर आता है shopping. Shopping पर हमें शॉप पर क्लिक करना है, फिर हमारा ये पेज ओपन हो जाता है। पहले आता है हमारा सेल्फ। अगर हमें अपनी shopping करनी है तो यहाँ पर मेरा MCA number आता है, और अगर आपको अपने किसी डाउनलाइन की shopping करनी है तो आपको यहाँ पर अपने डाउनलाइन का MCA number डालना है। और फिर आता है हमारा शिपिंग एड्रेस। यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट मेरा ही एड्रेस डला हुआ है जो मेरे आधार कार्ड पर रजिस्टर है। अगर मुझे अपने MCA number पर किसी नई जगह सामान भेजना है तो मुझे यहाँ पर न्यू एड्रेस को सिलेक्ट करना पड़ेगा, तो मेरा ये पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर मैं अपने नए एड्रेस की सारी डिटेल्स डाल दूँगी। अभी मैं आपको अपने ही एड्रेस का बता रही हूँ। अगर मुझे आपको अगर आपने ऊपर डाउनलाइन सिलेक्ट किया है तो नीचे भी आपको डाउनलाइन का ही एड्रेस डालना है। यहाँ पर आपको डाउनलाइन का MCA number डालना है, फिर वहाँ पर आपके पास अपने डाउनलाइन का एड्रेस आ जाएगा। फिर हमें सिलेक्ट करना है अपना डिलीवरी मोड, आपको कैसे डिलीवर सामान करवाना है। मैं अपना बाय कोरियर को सिलेक्ट कर रही हूँ क्योंकि मुझे कोरियर के थ्रू ही सामान को मंगवाना है। फिर यहाँ पर आता है हमारा MSC, यानी कि जो हमारी कंपनी का वेयर हाउस होता है उसका जो हमारे नियर अबाउट होता है उसका एड्रेस आ जाता है। फिर आपको इसको सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद हमारे पास ये सारी कैटेगरीज खुल जाती हैं। यहाँ पर मैं सबसे पहले अपना हेल्थ एंड वेल्थ की कैटेगरी को ले रही हूँ। यहाँ पे हमें मैं अपने उसमें कुछ ऐड करती हूँ कार्ट में। जैसे सपोज़ अगर हमें यहाँ से अपनी क्वांटिटी को बढ़ाना है, सपोज़ यहाँ पे मुझे आंवला टेबलेट दो चाहिए तो हमें इस प्लस के साइन को दबाना है और ऐड टू कार्ट करना है। और मैं कुछ और चीज़ें सिलेक्ट कर लेती हूँ, जैसे मुझे गिलोय भी दो चाहिए, जैसे मुझे गिलोय भी दो ऐड करनी है तो मुझे यहाँ पर मैंने दो को ऐड कर लिया है। अब मैं कुछ और सिलेक्ट कर लेती हूँ, जैसे मुझे चाहिए अभी वेल पुदीना विद तुलसी, ये भी मैं दो ऐड कर लेती हूँ। देखिए इस मैसेज का मतलब है यानी कि ये कंपनी के अभी वेयर हाउस में अभी अवेलेबल नहीं है।
यहाँ पर मैं तुलसी को ऐड कर लेती हूँ। ये तुलसी हमारे कार्ट में ऐड हो गया है। और फिर मैं अमृत शक्ति को एक ऐड कर लेती हूँ और एक मैं मल्टीविटामिन को ऐड कर रही हूँ। अब मैं नेक्स्ट कैटेगरी को सिलेक्ट करती हूँ। जैसे मुझे स्किन केयर से कुछ सामान चाहिए, आ, मुझे यहाँ पर फेस वॉश चाहिए। एक मैंने फेस वॉश को सिलेक्ट कर लिया है, एक मुझे स्क्रब को सिलेक्ट करना है, वो कर लिया है मैंने। और यहाँ पर मैं दो क्रीम को ऐड कर लेती हूँ। अब मैं नेक्स्ट कैटेगरी पर सिलेक्ट करती हूँ। जैसे मुझे फूड एंड बेवरेजेस पे सामान चाहिए, यहाँ पर मैं आ, हल्दी पाउडर पाँच ऐड कर लेती हूँ और मिर्च पाउडर भी मैं पाँच ऐड कर देती हूँ। फिर मैं कुछ और चीज़ें सिलेक्ट कर लेती हूँ। जैसे मुझे सांभर मसाला भी दस पीस चाहिए तो मुझे यहाँ पर ऐड टू कार्ट करना है। अब ऊपर हमारी एक फाइनल कार्ट आती है, इसको दबाना है। यहाँ पर मेरा सारा एक पूरा फाइनल कार्ट आ गई है, जो जो हमने सामान सिलेक्ट किया है वो यहाँ पर दिखा रहा है। अगर मैं आप अब आप नीचे देख सकते हैं मेरी टोटल अमाउंट कितनी हो गई है, फोर टू सिक्स टू, यानी कि चार हज़ार दो सौ बासठ रुपये। इसके बाद मुझे चेकआउट पे क्लिक करना है। चेकआउट पे क्लिक के करने के बाद मेरा ये पेज ओपन होता है। यहाँ पर दो ऑफर्स दिखा रहे हैं, नो ऑफर्स यानी कि गो विदाउट ऑफर। अगर हम कोई भी पुराने लोग हैं और वो एक पंद्रह तारीख के बाद शॉपिंग करते हैं तो उन्हें गो ऑफर वाला ऑफ़र सिलेक्ट करना पड़ता है। और कोई अगर हम एक तारीख से पंद्रह तारीख के बीच में शॉपिंग करते हैं तो हमें रीपर्चेज प्रोग्राम को सिलेक्ट करना पड़ता है और नए ज्वाइनिंग के लिए ये ऑफ़र लास्ट तक होता है। देखिए यहाँ पर मैं रीपर्चेज प्रोग्राम को सिलेक्ट कर रही हूँ। फिर मेरा ये पूरा डिलीवरी डिटेल आ गई है। ऊपर देखिए मेरा एड्रेस आ गया है। देखिए यहाँ पर मेरा डिलीवरी डिटेल्स आ गई है। देखिए यहाँ पर मेरा शिपिंग चार्ज बिल्कुल ज़ीरो है। वो शिपिंग चार्ज ज़ीरो क्यों हो गया है? क्योंकि यहाँ पर मेरी अमाउंट, टोटल अमाउंट चार हज़ार से ज़्यादा है। अगर मेरी टोटल अमाउंट चार हज़ार से कम होती तो मेरा यहाँ पर शिपिंग चार्ज लगता, यानी कि सेवेंटी सेवन रुपीज़ मेरा ऐड हो जाता। अभी मेरा चार हज़ार से ज़्यादा है तो यहाँ मेरा डिलीवरी फ्री हो जाएगी। इसके बाद हमें अपना पेमेंट ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। यहाँ पर हमें सिलेक्ट करना है, आ, ये इस तरह का पेज आता है। या तो आप क्रेडिट कार्ड कर सकते हैं, डेबिट कार्ड कर सकते हैं, या नेट बैंकिंग कर सकते हैं, या फिर एम वॉलेट कर सकते हैं। मैं आपको क्रेडिट कार्ड वाला ही ऑप्शन दिखा रही हूँ। वो सिलेक्ट करना है, फिर आपको ओके करना है। ओके करने के बाद आपको कंफर्म कर देना है।
कंफर्म करने के बाद हमारा ये पेज ओपन होना होता है। यहाँ पर देखिए क्रेडिट कार्ड से करना है तो ये वाला पेज आएगा। अगर आपको नेट बैंकिंग से करना है तो ये सारे हमारे पास बैंक्स की डिटेल आती है, यहाँ पर आपको अपनी वो डिटेल भरनी है। और अगर आपको यूपीआई से करना है तो यहाँ पर आपको यूपीआई की अपनी डिटेल भरनी है। मैं आपको क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड की से ही करके दिखा रही हूँ। क्रेडिट कार्ड के लिए आपको हमारा जो सोलह पीछे क्रेडिट कार्ड के पीछे सोलह डिजिट का जो नंबर होता है वो यहाँ पर भरना है आपको। फिर आपको एक्सपायरीज जो आपके कार्ड पे लिखी होती है कि किस मंथ में एक्सपायर हो रहा है और किस ईयर को एक्सपायर हो रहा है वो यहाँ पर भरना है आपको। फिर आपको कार्ड के पीछे लिखा होता है सी वी वी नंबर, वो आपको यहाँ पर भरना है। फिर आपको नेम ऑन कार्ड लिखना है और उसके बाद आपको पे नाउ करना है। पे नाउ करने के बाद आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आता है। ओटीपी को भरने के बाद यानी आपका ऑर्डर बुक हो गया है। कंपनी आपको आपके घर पर सामान भेज देती है। अगर मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगे तो इस इसे लाइक करना, सब्सक्राइब करना और लोगों को शेयर करना मत भूलना।